दोस्तो एक कहावत है हम हूँ चोड तुम हो चोड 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 मोसेरा भाई दोस्तो आज इस वीडियो में मैं जो भी बोलूँगा एक फैक्ट के तोर पे बोलूँगा जो कि प्रूफ के तोर पे मेरे पास मौजूद है और दोस्तो इन सरे प्रूफ को मैं फेस्बुक पेज पे सेयर कर दूँगा क्योंकि दोस्तो प्रूफ के तोर पे मुझे गाना को दिखाना परेगा और वीडियो में गाना को दिखाना एलाओ नहीं है तो दोस्तो आज राहूल राय जी का ये गाना रिलीज हुआ है वे म्यूजिक से जो कि दोस्तो जिसके बाड़े में राहूल राय जी का कहना है कि ये गाना उनका है दोस्तो आप लोगों को बता दे कि कल रितेस पंडे जी का ये गाना रिलीज हुआ था जिसके पारे में सायद रितेस पंडे जी भी कहेंगे कि ये गाना उनका है दोस्तो इन दोनों गानों को अगर आप लोग सुनेंगे तो आप लोग पाएंगे कि इन दोनों गानों का म्यूजिक सेम है अंत्रा सिंग प्रियांका का डुएट सेम है और ये गाना भी सेम है यानि कि दोस्तो इसका अर्थ ये निकलता है कि एक गाना का मालिक दो सिंगर है अमहो चोर तुहो चोर चोर तोर चोर मोशेरा भाई। दोस्तो भै अब है आपलोगों को अमीत अनारी जी का इस्क्रीन शोर दिखाना चाहूंगा जो की डोसतो्टो रिलीज हुआ था जनुवड़ी 2020 में। यानि कि दोस्तो आज से चार महीना पाच महीना पहले ये गाना अमित अनारी जी ने गाया था और दोस्तो इस गाना में उनके साथ कविता यादो जी ने डुएट किया था दोस्तो एक बड़ आप लोग अमित अनारी जी के गाना को सुनिए रितेस पांडे जी के गाना को सुनिए और दोस्तो आज राहूल राया जी का जो गाना रिलिज हुआ है इसे सुनिए सुनने के बाद आप लोग पाएंगे की रितेश पांडे जी का गाना राहूल राय जी का गाना और अमीत अनारी जी का गाना तीनों गाना एक ही गाना है और दोस्ति हापे मैं आप लोगों को बता दू कि अमीत अनारी जी का गाना आज से चार महिना पहले रिली जुआ था इसलिए हम लोग कहुँ सकते हैं कि अमीत अनारी जी इस गाना के ओरिजिनल मालिक हैं यानि कि दोस्ति इसका आर्थ ये निकलता है कि अमित अनारी जी का गाना डितेस पांडे जी ने भी चुराया है और आहुल राय जी ने भी चुराया है दोस्ति हापे मैं वो कहावत को तीसरी बार दोहराना चाहूंगा की हम हूँ चोड तु हूँ चोड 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 मौसेरा भाई दोस्ति हापे मैं आप लगों के एक और चीज नोटिस कराना चाहूंगा अमीत अनारी जी के थमनेल पे यहापे निर्देशक में अखलेस जी का नाम है दोस्ति यह अखलेस जी इस पूरे मुद्दे का टर्निंग पॉइंट होंगे जिनके बाड़े में मैं बिना जनकारी के कमेट करना नहीं चाहूंगा दोस्ति हापे मैं आप लोगों के एक और बात बता दू कि यह जो सारी बाती मैंने बताई है यह फैक्ट के अधार पे है जो कि प्रूफ के साथ पुब्लिक डोमेन में अवलेवल है अगर भवी से में ये फेक्ट गलत साबीत होती है तो मैं भी गलत साबीत हो सकता हूँ और दोस्तो उस समय मैं अपनी गलती स्विकारने से पीछे नहीं हटूँगा लेकिन दोस्तो फिलाल ये सारी फेक्ट कहीं से भी गलत साबीत होते हुए नहीं देख रहे हैं तो दोस्तो आप लोगों को इसके बाड़े में क्या कहना है आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं दोस्तो अगर आप लोगों को प्रूफ देखना है तो मैंने अपने फेस्बूक पेज पे डाल दिया है डिस्क्रिप्सन में लिंक है जा कर देख सकते हैं दोस्तो बस इ मिलेंगे अगले वीडियो में तबते के लिए जय हिंद जय भशपूरी